Hello friends, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल में। मैं हूं advocate sunny sharma. दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको कुछ हटके चीज़ें बताने वाला हूं। देखिए, आज के समय पे सोशल मीडिया का युग है और सत्यता अगर हम देखें तो यह है कि बहुत छोटे-छोटे बच्चे इससे प्रभावित हैं, चाहे लड़का हो चाहे लड़की हो। बहुत कम उम्र में आजकल उनके अफेयर हो जाते हैं, उसके साथ साथ वो फिजिकल भी हो जाते हैं। बहुत सारे केसेज आते हैं जहां पर लड़के और लड़कियों की एज बहुत कम होती है, इवन वो 18 कंप्लीट भी नहीं होते और उनके बीच में ये सारी चीज़ें हो जाती हैं। और दूसरे एंगल से बात करें तो कई बार होता है कि किसी का Relationship रहता है वो काफ़ी लंबा चलता है, 4 साल, 5 साल, 6 साल, 7 साल चलता है। अब बात शादी की आती है तो कई बार लड़के मुकर जाते हैं कि शादी नहीं करनी, कई बार लड़कियां मुकर जाती हैं, या कई बार होता है उनका रिश्ता कहीं और तय हो जाता है। देखिए, एक चीज़ हमेशा ध्यान रखिए, यदि आप किसी से शादी कर रहे हैं ना, तो शादी केवल आपकी और उस लड़के की या आपकी और उस लड़की की नहीं हो रही, दो परिवार उसमें आपस में जुड़ रहे हैं। जो प्रॉब्लम्स आ रही है वो क्यों आ रही है? क्योंकि शादी आप किसी और से कर रहे हो, अफेयर आपका किसी और के साथ है। जिससे शादी कर रहे हो उसे अफेयर के बारे में कुछ बताया नहीं, और शादी के बाद भी जिससे आपका अफेयर है उसके साथ आप कांटेक्ट में हो, और कुछ समय के बाद बंदे को पता चला कि आप ऐसे कांटेक्ट में हो, आप दोनों के बीच में डिस्प्यूट स्टार्ट हो गए। या लड़की को पता चला कि लड़के का पहले से अफेयर है, मतलब दोनों में से किसी भी पार्टी के लिए ये चीज़ लागू होती है और उनके बीच में आपस में डिस्प्यूट हो जाता है कि कोई भी नहीं चाहता कि मेरा जो पार्टनर है वो किसी और के साथ। और दूसरी बात, कई बार ऐसा होता है पता चलने के बाद भी आपका जो पार्टनर होता है वो आपको माफ़ कर देता है कि चलो यार अब शादी हो गई, अब इन सब चीज़ों में क्या रखा है, छोड़। लेकिन कुछ ही समय बाद, 2 महीने बाद उसे फिर पता चलता है कि आप फिर किसी और के साथ चैट कर रहे हो। तो फिर ऐसे में क्या होता है कि जो विश्वास होता है वो टूट जाता है, रिश्ते टूट जाते हैं, फिर आपकी कोर्ट कचहरी शुरू हो जाती है। तो एक चीज़ हमें ध्यान रखनी चाहिए, माँ बाप को भी ध्यान रखनी चाहिए कि अपने बच्चों को समझाएं कि रिश्तों की वैल्यू क्या है, रिश्ते किसे कहते हैं, Relationship क्या होती है। और चलो मान लिया कि आप सोशल मीडिया के प्रभाव में या एज फैक्टर की वजह से गलत चीज़ों में पड़ भी गए, आपके इस तरह के relation हो भी गए, लेकिन कम से कम इतना तो ध्यान रखो कि अगर आप शादी कर रहे हो तो ये सारी जो चीज़ें हैं ये पहले क्लोज हो जानी चाहिए और उसके बाद आप लॉयल रहने चाहिए अपने पार्टनर की तरफ, ताकि भविष्य में ऐसा ना हो। लेकिन ये करना बिल्कुल गलत है कि एक के साथ अफेयर चल रहा है, एक के साथ शादी हो रही है, फिर तीसरे के साथ भी अफेयर चल रहा है। पहले के लोग बड़े शर्माते थे, पहले के लोगों को शर्माती थी इस बात पे, उन्हें लगता था कि हमारा कोई अफेयर समाज में पता चलेगा तो हमारी बदनामी होगी। आज देखो आप खुलेआम क्या चल रहा है, क्योंकि शर्म रह नहीं गई। तो सीधी बात है, जो इज्जत मानने वाला है उसके लिए तो बहुत कुछ है, लेकिन जो ना माने उसके लिए कुछ भी नहीं। तो कुल मिला के टोटल मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि भाई अगर आप marriage में हैं तो इस बात को ध्यान में रखिए कि जो भी आपका पार्टनर है आपने उसके साथ लॉयल रहना है हर स्थिति में, केवल तभी आपका काम चलेगा। अगर आप इस तरह की चीज़ें करते हैं कि शादी इसके साथ, अफेयर किसी और के साथ, फिर इसके ऊपर केस कर दिए, फिर उसके बाद आपके केसेस चलने लगे, तो केवल आप अपने जीवन को तबाह कर रहे हो। एक समय तक तो आपको इसका एहसास नहीं होता, लेकिन जैसे जैसे आपकी एज बढ़ती जाती है आपकी सोच भी परिवर्तित होती जाती है और आपको एहसास होने लगता है कि आपने कितना कुछ गलत कर दिया और कितने सुनहरे पलों को खो दिया। हर एक रिश्ते का अपना वजूद है। जब जिस समय आप Relationship में थे उस समय पे आदमी में मैच्योरिटी नहीं होती, वो समझता है कि बस इसी का वजूद है। लेकिन जब आप किसी से Marriage करते हो, आपकी एज थोड़ी सी बढ़ जाती है, थोड़ी मैच्योरिटी होनी चाहिए। वो रिश्ता बहुत अनमोल है और उसमें बहुत कुछ है आपके लिए, लेकिन आपने उसकी वैल्यू को नहीं समझा, आपने उसको ब्रेक करके फिर आगे बढ़ गए, फिर धोखाधड़ी होगी, फिर यही सब चीज़ें चलती रहेंगी। एज के एक मुहाने पे आकर के आपको लगेगा कि भाई हमने बहुत कुछ मिस कर दिया जीवन में। इस रिश्ते का जो महत्व है वो शायद किसी भी रिश्ते का नहीं है, और जो समाज में आपकी इज्जत है वो भी इसी रिश्ते में तरीके से, लॉयल तरीके से रह करके। ये सब चीज़ें जो लोग करते हैं उनको लोग मुंह के आगे तो कुछ नहीं कहते, लेकिन पीठ के पीछे बहुत ही गलत शब्दों से पुकारते हैं। यही समाज की सत्यता है। इसे हम जितने जल्दी और जितने अच्छे तरीके से समझें उतना अच्छा है, और इससे हमारी सभ्यता भी बरकरार रहती है। हम लोग किसी और कंट्री में नहीं रहते जहाँ पर ये सारी चीज़ें नॉर्मल हो। हम जहाँ पे रहते हैं वहाँ पर रिलेशंस की वैल्यू है। बस मेन बात है कि हम उसको भूल चुके, हमको याद आना चाहिए कि एक्चुअल में हमारा कल्चर क्या है और मॉरलिटी क्या है। अगर आप सही तरीके से काम करोगे आपको हर जगह सफलता भी मिलेगी, आपको सब कुछ मिलेगा जीवन में। लेकिन अगर आप इधर से उधर, उधर से इधर, इधर से उधर टपुंदियाँ मारते रहोगे, ना तो आपको इज्जत मिलेगी और ना ही आपको जीवन में कभी कोई खुशी हासिल होगी। इस बात को गांठ मार के अपने पास रख लो और देखना। तो इसीलिए अगर कोई गलत पाथ पे है भी तो देखो, सही पाथ पे आने का कोई टाइम नहीं होता, गलतियां हो जाती हैं, लेकिन एक बार गलती करने के बाद आपको उसे रियलाइज करके उस गलती को रिमूव करना है और अपनी लाइफ में सोच लेना है कि आगे ऐसी गलती नहीं होगी, तो फिर कोई फ़र्क नहीं पड़ता, माफ़ी माफ़ी है। लेकिन अगर जो आदमी एक बार गलती करता है, दूसरी बार, तीसरी बार चीट पे चीट, चीट पे चीट दूसरे को किए जा रहा है, उसके लिए कोई माफ़ी नहीं है। ऐसी चीज़ों के लिए सज़ा होती है जो कि हमें मिलती है, यहाँ नहीं मिलेगी तो ईश्वर देगा, उसके लिए हमें फिर तैयार रहना चाहिए।